Hello everyone, Welcome back to the Unmol Arora Sardy Class The guys अपनी चल रहे ही सी एक important day series जिसनों कुछ समय लई रोक्या गया सी आज फिर तो कर रहे हैं उससे समंधवेच वाप सी and मैं होप करदा हैं आज तुसी फिर तो जुड़ूगे मेरे नाल entity सठ माक्सी तयारी दे समंधवेच शसी एस तो पहला 25 सेट लगा चुके हां आज फ्वाड़े सामने मैं 26 सेट लेके हाजिरां 25 सेट फ्वाड़ेली काफी ज़्यादा helpful होए ने वो तुसे मैंनों and फ्वाड़े comments ने मैंनों साफ तोर तो भ्यान कर दिता है सो ऐसे करके वो फ्वाड़ेली 26 सेट फ्वाड़े सामने आज रखूंगा उस तेनाली आज मैं शुरुआत करूंगा जिसनों नहीं पता जो फ्वर्स ताइम आज टेट बजर दे चैनल ते आ रहा है उसनों मैं दस दिना चाना कि अगर तुसी इन फूचर एंटिटी दा पेपर देना है तो यह जो थोड़े तीन सब्जेक्ट्स ने जिनने वे थोड़ा साइकॉलची है जिसनों से सीडीपी कह देंदे हो ओ है पॉलिसिजन प्रोग्राम्स है एंट एंटिटी दा करिकुलम है टोटल मिला के जो थोड़ा साथ नंबर दा पॉर्शन रेंदा है ऐसते समंदे विच आपनी ओपन सीरीज चल रही है ऐसते विच डेली बेसिस ते अपने 20 MCQs दा हुन सेशन ओदा आंते रहेंगे और गाइज अगे बदन तो पहला जिनना नू नहीं बताए स्पेशली ओना देली कि आपने दो टाइप दे पेड़ कोर्स वी अविलेबल ने जो की टैट बजर दी एप्लिकेशन दे रहेंदे है ओते थोनों मिल जानदा एक कम्प्लीट 10 सब्जेक्ट्स दी तयारी वाला पेड कोर्स एक कम्प्लीट 60 नंबर दी तयारी वाला पेड कोर्स एंड जो तुसी चांदे हो थ्वाड़े विच्छों की इन डेप्थ जाके टॉपिक वाइस थियोरी प्लॉस तॉपिक वाइस एमसी की उस दिनाल तुसी चो है हर एक चीजनों कवर करना चांदे हो तो वो पेड कोर्स थ्वाड़े लिए हो थे अवेलेबल ने रिकोर्टेट फॉर्म दे विच है और वीडियो लेक्चे दिनाल थोनों पीडियाफ नोट्स भी मिल दे है पीडियाफ नोट्स थे वीडि पर दे वेट वी चल रहा है ठीक है गाई सब्सक्राइब जरूर वापसी हो रही है बट कोर्शन दो प्रेंडिंग सी ना था ख्लियर करना जरूरी है जी नहीं ता फिर रह जाएगा पैंडिंग ता दिको जी तारा भाई अल्सो इंट्रोड्यूस दा कंसेप्ट आफ डैस स्कूल तारा भाई मोदक ने डैस स्कूल दी तारना भी पेश किती सी तारा भाई मोदक तो याद होएगा पिंडू खेतरा अंदे विच एना ने जो है स्कूल स्थापित किते से गे आ काफी जो बालवाडी सिस्टम हैना काफी फेमस होया सिगा बहुत फेमस ने बालवाडी दे लई हलां कि उद्रों देखो अगर वर्ड लेवल ते देख दिया तो तो तर्थे किंडर बालवाडी सिस्टम है पर नुम देनार नापन के कॉल कीधि को लुट ही जहां तो ऩगोकशन हुजोनảoिक्रां जेटेड़ उस और आतेंटिव एंड प्रोपर रसी हन वन बाई वन गेवर देयां विच वन ओफ दाव फॉलोविंग इस एन एग्जामपल ओफ फाइन मोटर स्किल्स केंदे जी हेट लिखें विचों केडा सुखम गति शील कुशलता दी कुदारन है या सुखम गति आत्म कोशल दी कुदारन है जो तुसी कहना चाहो दोना विचो कह सकते हैं देखो क्लाइमिंग है चड़ना होंदा है या हॉपिंग होंदा है जिसमसी कह सकते हैं टपना या कुदना हो जानदा है या रनिंग दोडना है या लास्ट राइटिंग लिखना है देखो fine motor skills अगर असी गल कर देयां, थोड़ा बोताय इस link विच आने हां, तो fine motor skills कैहूं जी skills ने, जिते अक्खां अते हथांदा तालमिल बिठाके कारच करने हैं, उससे बेस देया है, हुन अगर सी जरह तो देख दे हाँ, अक्खा ते अत्धा तालमिल बिठाके कारच करने होंदे है, राइटिंग वाली साइड तो, कि तुसी राइटिंग सिद्धा कर लोगे, देखो जी अक्खा बांध कर लिया, तुसी लिखना शुरू कर दिता, कि अक्खा बांध करना तुसी राइटिंग कर पाने है, गाइस एसी एक इंपोर्टेंट पॉइंट, जो कि थवाड़ लिया, तो हो चुक है, क्लिया, देख सकते हो, जरा सैंकिड क्वेशन देवाल हुन मूफ करने जा रहे हैं, माप्यां दे परच्छा में तुं, बाहर निकलके, आपने साथी ब पहली ऑप्षन की है, किशूर अवस्ता, एडोल सेंस, फिर पूरव किशूर अवस्ता, प्री अडोल सेंस, थर्ड है उत्तरबाल अवस्ता, लेटर चाइल्डूड, ते लास्त है, शिशु अबस्ता, या जिसमें सी इनफेंस ही कह देनने हैं, तो केड़ी ऑप्षन सब तो तो बैस्त है गाइस अगर ऐसी इस चीज देली देखिए तो सानु उसने थोड़ा बोता confusion में चरक्या है थी एक तो उसने adult sense देदी एक प्री अडोल सेंस देदी एक देदी लेटर adult sense उन्हों प्री लेटर समयच दियो प्री हो गया starting वाली adult sense लेटर हो गया उत्तर बाइब जो है तुसी कहा सब्सक्राइब लेटर चाइल होड़ा है तो लेटर वाली हो जांदी मींज 16 तो 18 15 तो 18 या फिर डिपेंड करता है कि वह किस बेस्ट या 16 तो नी बॉइस दिली हो जांदी है ना क्योंकि जो एदना दा ओधों होंदा है जो एक बच्चा ना starting विच होंदा है केड़ी अवस्ता विच जो पूरव किशोर वश्ता विच होंदा है मिंज adult sense दा स्टार्टिंग टाइम पिरिड चाल गया गर्ल्स दिली 12 तो 15 है बॉइस दिली 13 तो 16 है यही सब कुछ है उन्हें विच यह चीज देख सकते हैं कि बच्चा माँ प्योदे परच्छा में तो निकल के मिंज उनकी है बच्चा माता पिता दी गल थोड़ी बुद्धी काट मिंज किया है उन पहला उन्हों पेरन्स देखना रहना है जघता बदिख़एं लगदा सी उन्हें इसने ग्रूप मना लिया जा जया जा द आखेलना अशुरू करतीत है इंग तोंियां बनाए बनागizen ए लेटरव चाईलूड पिरिड ड्याना है पर रुद्ध मिंश आगे देखो which of the following is not an example of gross motor skill देखो fine motor skill जोड़ी होई है अखा आते हता अंगे ताल में नल gross motor skill जो होंदी है ओ है सुखम प्रेरख कोशल ए है स्थूल प्रेरख कोशल उन ऐस्ती तुसी गल कर दियो जो स्थूल होंदा है ग्रूस होंदा है जोड़ी होंदा फीजिकली साइड तो तरी एक पाकवाली साइड तो उन ऐस्ती अगर इसी importance देखना शुरू कर देखना शुरू कर देखना शुरू कर देखना शुरू कर देखना तो एंदे वे suddenly important की हो जानता है उन एंदे विच तुसी लबबो ज़रा किडी एक example नहीं एक ग्रोस मोटर स्किल दी मिंद एक कोई होर example होएगी उन्हों होर किडी अजरा सनु पढ़के पता चलेगा first option है threading of beads in a string मन क्यानू एक तागे वे चपिरो ना running a race दोड़ना या फिर climbing stairs पोड़ियां चड़ना या hooping on one leg कि एक पैर उते कुद ना देखो guys जरा last है एक पैर उते कुद रहे हो physical कर रहे हो ना कम पोड़ियां चड़दे हो physical कारच है ठीक है दोड़ रहे हो किन्नी calories बर्न हो जान दिया दोड़न देना physical work बट जो मनक्यान वेक ताग्गे वे चपिरोना हुंदा है threading of beads in a string हुंदा है सब तो best option हुंदी है और इस तो best एक इस्ते ली है means ए है fine motor skill देली so fine motor skill देली थोड़ा point हो चुक है बिलकुल clear so अग्गे बाद चल देया प्री स्कूल प्रोग्राम विशेश रूपिच उनना बच्चे अनुदित्ता जान्दा है चिन्ना दी उमर किन्नी हुंदी है तब प्री स्कूल प्रोग्राम is exclusively for children whose age किन्दे किन्दे किन्नी एज दे लगबग होंगे प्री स्कूल दे बच्चे देखो ज़रा 0 तो 6 साल वले होंगे एक तो 3 साल वले होंगे दो तो 6 होंगे या 3 तो 5 होंगे गाइज 0 तो 6 ता इता प्री स्कूल प्रोग्राम दे विच अगर असी देख दे हाँ उन ज़रा एतो देखन वाली गल एतो एही इंपोर्टेंट हो जान्दी है यह बच्चे ता 3 तो 6 साल देली तो उसी देख दे हो अना गलता ये है अगली साठे को और उप्शन आ रही है दो तो 6 साल देली उन दो तो 6 साल देली अगर असी देखना शुरू करदे है प्रोपर असी दे समझना शुरू करदे हा तो दो तो छे असी ता नहीं लें दे कि उनकि बच्चा छोटा होंदा है उन 3-5 भी किते ना किते पूरी तरह बट फिर वे तुसी इसनों लगोगे, क्योंकि तिन तो छे हुंदी है, और तो उनों बैस option नजर नहीं आ रही, तो इसनों तुसी ले लोगे, ठीक है? ए प्री स्कूल प्रोग्राम दी गल कर रहा है, उन अगर आसी जरह इसते बेशते देख दे हां, जो है, एंदे विच अपने को जो point आ जान्दा है, आसी एंदे विच प्रोपर समझेए, तो इंदे जो तिन तो पांच वाली option क्यों आसी select केते? क्योंकि तिन तो छे नहीं सी, जीरो तो छे साल दे ली, अगर समझन वाले समझ गए होंगे, क्वेशन थोड़ा दे depth level था सीगा, क्योंकि दो options इना लाया सीगा, और दोनो options, हलांकि एक खास meaning इनाल सीगा, मॉन्टेसरी ने अधिया अपक दी था, किस शबद दी वर्तों कित्ती सी? मैडम मार्या मॉन्टेसरी अगर तो उसी philosophy पढ़ लई है, तो मैंनों लगदा हून को इदिक्कत होएगी अगर उसी depth level थे जाके पढ़ चुकिया हूँ, देखो मैडम मार्या मॉन्टेसरी ने teacher नूँ की क्या, caretaker क्या, कि हाँ जी teacher एक caretaker है, देखबाल करन वाला है बच्चे नी, या एक निर्देश्यक या निर्देश्यका दे रूप दे विच है, कि ओ जदो बच्चे नूँ जरूरत पहेगी, ओदो उननों guide करेगा, या एक सिख्यक है, जो जिस्ता कम है, बच्चे नूँ सिरफ सिख्यत करना, सिख्या प्रवाइड करना, या सारी रोल है जी, गाइस, मैडम मार्या मॉन्टेसरी ने, ऐस रोल नूँ जो पेश कितना है, टीचर दे लिए, ओ है निर्देश्यक या निर्देश्यका था, तट एक guide दे तोरते रहेगा, टीचरों थे, अविलेबल जरूर रहेगा या रहेगी, बट एक निर्देश्यक या निर्देश्यका दे रूप दे बिच, जिसने बच्चे नूँ जरूरत पेश्यका दे रोप दे बिच, अपने आप चलेगा, देख सकते हो ज़रा 6th question, किंदेजी, in प्याजेज थियोरी, object permanence is developed towards the end of dash, तीज गाईज में चीज़ दासे नाचाना, cognitive development दा थोड़ा एक section है, या नातमक विकास दा, जित्थूं प्याजेज थियोरी तो question बनन दे ही chance है, ठीक है, तो सो एत्थू इनना focus ते आनल करते होई अग्य बदना है, कि प्याजेज देश देशन आथ विच वस्तु स्थाई तब डैश वस्ता देश विक्सित हो जांदर, छलो ठीक है जी question एनना important है, ता मैं क्यों दसा, तुसी दसो ज़रा, अगर थ्वड़े विच्छो कोई सही answer नहीं कर पाया, तो मैं next session देश विच थ्वड़ेली हाजिर होंगा, तैस दा answer तुसी करना है, हुने दी हुने comment box विच बहुत दिना बाद वापसी कर रहे हो तुसी भी, सो हुने दी हुने comment box विच तुसी भी करके दसो किनने कू रेडी हो जी आजा ना, according to Vygos की, learning cannot be separated from, Vygos की दिमसार सिखन नू डैश तो वक्ष नहीं किता जा सथा, देखो V for Vygos की आजाए ना जदों मी, ता as for social context तुनों याद कर लियो, समाजिक संदरब, Vygos की हमेशा समाज तो सिखन दी गाल करंगे, समाजिक अंतर क्यामा तो सिखन दी गाल करंगे, नंबर ना चाड़ दी हो, समाजिक विकास, तो गयाना आतमग विकास दोना दिना जुड़ जान दी है, इस दी थियोरी, अलांकि इस दी थियोरी, तो समाजिक संदरब वाली साइड ते चले ही जान दी है, तो आप भी तो समाजिक संदरब वाली साइड ते जाके रुको जामांगे, ठीक है, गाइस, आगे देख लो, दे कंसेप्ट ओफ प्राइवेट स्पीच ओफ चिल्डरन एज प्रपॉस्ट बाइगोस्की, वाइगोस्की दे सिदा आतनुसार बच्चेयां दी निची बोली दी जो तारना है, ठीक है, उस दे समंद्वे चलसियत्य की देख सकते हैं, पर्स ओप्शन थ्वाड़े सामनेत रखी जा चुकी है, शोर्स दाट चिल्डरन आर स्टूपिड और दस नीट गाइड़न्स ओफ एडल्ट्स, की दर्सांदी है, की बच्चे मूरक हुन्दे हन, एस लई उननानू बाल गांदी अगवाई दी लोड हुन्दी है, की प्राइवेट स्पीच था यूज बच्चे ऐस करके कर दे है, क्योंकि वो आपने आपनों प्यार कर देने, देखो एग दोनों गलना दूजी ते तीजी प्याज़े हुन्दे था सैट कर देने, आपना सही ओप्शन नहीं वाली, वाई गोउसकी जणे गरनी, वाई गोउसकी ने इगोसेंतरिजम दी गलना गिती, वाई गोउसकी ने क्या सी, प्राइवेट स्पीच बच्चा ताँ करदा है, तांकि उसने अपने एक्षंज नों एक दिशा परदान करनी हुन्दी है, तो ये उन्दी है सब तो एक ताकि उन्नों चीज़ा ना जस्ट अपना एक माइंड विच एक प्लैन बनादा है कि माँ एद्दा एद्दा जाके IME में करूंगा उन्दी कोसी की सोच दिया मैं कल पेपर देन जाना है मैं कल पेपर देन जाऊंगा ना मैं सब तो पहला एवाला सेक्शन करूंगा जी ठीक है तो ये चीज असी उन्जो कर रहे हैं इस सारे दी सारी असी अपने आपने अंगलना बता करी जा रहे है ये भी एक टाइप दी प्राइवेट स्पीच है ठीक है बट उचीज साइलेंट हो रही है ओदों है जिदो असी लाउडली बोल दे हम प्राइवेट स्पीच वरी साइलेंट ही होदी है उन्दी साइलेंट इनर स्पीच जिते साइलेंट करती हो प्राइवेट स्पीच होदी तो बच्छा आपने दाल उच्छी उच्छी गलबात करता है ठीक है हाँ मेरा कल पेपर है मैं कल पैंसिल लेकर जाऊंगा मैं कल एरेज परसन नहीं है, वो खुद दी है, I and me, दोनों खुद दी है, जी ओ, ठीक है, उचीज देख सकते हो, तेथी हो है, जिस्ते बेस्ते हो गलना करता है, प्राइवेट स्पीच थोड़ा जा उच्छी आ लहजे विच गलना करता है, तुसी पहचान सकते हो, तुसी उस्ते कोल स्कूल्स आर देर, and how many children between the age of 3 to 6 years are in the country study there, तिन तो 6 साल तो उमर दे, बच्चे आन दे, किन्ने स्कूल ने, and किन्ने बच्ची उत्थे पढ़ दे ने, उन्हें थ्वाट्डे को लो नहीं पुच्छा आ जा रहा है, तो पुच्छा आ जा रहा है, कि उन्हें, what is important to know it, अगर तुसी ये जानना चान दे हो, ता ऐस स्कूल्स, बच्चियां दा सर्वेखन जरूरी है, सर्वेखन जरूरी है, सर्वेखन चिल्डरन, या माता-पिता बारे जानकारी जरूरी है, नॉलेच अबाउट फादर एंड मदर, या फिर इनना विच्छो कोई भी नहीं, गाय स्थानू जो सर्वेखन करना पाएगा, and सर्वेखन के सीज़ दा स्कूलना दा, बच्चेयां दा नहीं, स्कूलना दा करना पेगा, नेक्स एक सग्दियो, आंगनवडी या अपका नू हेट लिखे केड़े टांग द्वारा सिखलाई दिती जावेगी, आंगनवडी टीचर्स विल बी ट्रेंड इन विच ओफ दा फॉल्विंग मोड, एक गल अंदिया जरा न्यू एजुगेशन पॉलिसी देना लिंक होके, सानू क्या गया, कि आंगनवडी वर्करज ना अंट्रेंड नहीं, उन्हों ट्रेंड बनाना है, तो उन्हों ट्रेंड बनाना वस्ते असी की करना है, जरा उस पॉइंट दे है, क दी वर्तों करके सब कुछ करना है, यूजिंग डिटी एच, बाई डिजिटल और डिस्टेंस मैथर्ड, या लास उसी देख सकते हो, स्मार्ट फोन दी वर्तों दोरा, बाई यूजिंग आ स्मार्ट फोन, के डी ओप्शन सब तो बहसता है, गाईज इस ते लिए सानू दस दिख्या, प्रवाइड कर सकते हैं, और वी क्योंकि अंगरवणी वर्कर्स ऐसे टाच वेच जरूर होंगा, डी टी एस टेकनोलजी पर, अगर सेशन वदिया लग रहे है, पहलना तो शेयर कर दू, और दूसरी इंपोर्टेंट चीज, अगर तुसी हले तक, टेट बजर द ली प्रेपरेशन कर रहे हो, ताम यह उन्दा नाम लिख सकते हो, अपने शहर दा नाम लिखो, मेल हो या फीमेल हो, सिंपल एस पैटरन देवे चर्दाइन टाइप कर दे होए, एस गिवन नमबर ते वर्टसेप ते सानू जो है, मैसिस कर दो, तांकि थ्वाट डे लई, उ अपनी एफ्लिकेशन ते एवेलेबल है, उसनों भी तुसी चेक आउट गर से वीडियो लेक्चर प्लस पीडियाफ नोट सेना, टॉपिक वाइस, एमसी क्यूज देना, सब कुछ है मिलेबल हो, गाइस, 11th कोशन आ चुक है, थ्वाड़े सामने, हाओ उफण शुड यू बरश यूँर टीथ, उन्हें आ गया, हैल्थ एड़े लिनेज तो हो, या फिर हाइजीन एड़े लिनेज वाली साइड तो उसी देख सकते हो, हाइजीन एड़े समंध विच है, हाणा, सवच्छता आते समंध विच, कि जे जी तुआनू, किन्नी आपने दंद बुर्श करने चाहिए, कोशन बहुत बेसिक है, बट एक वर थोड़ी आइस देखो, निकालना जरूरी सिखा, देखो सब जान देओ, डॉक्टर्स भी सला देंदे है, दिन देविच दो बार ब्रश करना जरूरी है, एक मोर्निंग टाइम, एक इविनिंग ट फाई चानिया, एंड तुसी वो नन्ने मुन्ने बच्चा नों गाइड करना है, ता नन्ने मुन्ने बच्चा नी हैबिट वेल्प करा दोगे, ता बच्चा सारी जिंदगी त्वनु से लिउट करेगा, उससी इस दिले, क्योंकि दंद एक काफी इंपोड़न चीज अंदी नेक्स है, जी गिविंग पनिश्मेंट, वर्बल और नॉन वर्बल टुदा चिल्डरन रिजल्ट सिन, यंदे बच्चे नों तुसी शाबदिक या गैर शाबदिक सजा देंदा की नतीजा होंदा है, ठीक है, तुसी बच्चे नों स्तुपीड कई जा रहे हो, तुसी बच जन्दा है, तुसी तो परहिज करना है, पहले चीज, क्योंकि तुसी हमेशा प्री प्राइमरी बच्चे आदे, टीचर हो, एचीज माइंड विच बना के रखने है, एंड तुसी उन्हाद ली रोल मोड दो, जितना तुसी करोगे बच्चे ने तो उमें करना है, ठीक है, तो इस चीज, एक्सपेक्ट करदा, काफी मोरल वैल्यूस तुसी बच्चे विच हमेशा डेवल्प कर दे रहोगे, वैल्यू एजुकेशन ने नो दे होगे, एंड उससे लिए थवानू मैं गाइड कार रहे हैं, बट तुसी मेर नो लो कितने किते ज़्यादा समयज़दा तो इस चीज आपा नहीं करनी है, बच्चे दिली आपा आइडियल आँ, बच्चे दिली आपा दर्शा, चोटा ननना मुनना बच्चा प्यारा जब बच्चा त्वन्मों ही देखेगा हमेशा, उसा फोकस थवाट देत रहेगा, एंड ऐसे करेंगे एक चीज याद है, टी टीचर जादा तर सेंटर वेच बैठे, इर्दगिर्द वाली, जो चेर्ज लगिया होन, सैट अप लगया होवे बच्चे दा, वो थे मिंस टीचर दा भी बच्चे दे पूरा फोकस, बच्चे दा भी टीचर दे पूरा फोकस हो चीज है, उन तुसी ना था बच्चे नो न वर्बल टांगनाल कोई देना है, ना इवर्बली, नोन वर्बल हो जांदा, इश्यार्या ना ली जोंदे जांदा, इजस्ट एक ड्रामना जा फेस बनाके तुसी ड्राना शुरू कर दिता, ठीक है, वो भी एक पनिश्मेंट है, ठीक है, तो वो एक चीज देख सकते हो, त प्रोटेक्टिंग दा चाइल्ड इमेच, कि बच्चे दी छवी नो सुरख्या परदान करना है, गलत है, इमेजिंग देर स्कोर्ट्स, इंप्रूविंग देर स्कोर्ट्स है, उनना दे अंका में सुधार करोगी, नहीं, डैमिजिंग देर सेल्फ कंसेप्ट, एचीज अग बच्चा चाहिए स्कूल आंदा रहेगा, तक के नल चाहिए उसनों स्कूल पेज रहेए ने पेरेंट्स, बट बच्चे दे माइंड वेच तुसी ओ थ्वड़ी नीक गल, शायद तुसी गुस्से वेच सेगे, ओस चीज ने बच्चे दे मान वेच कार कर जाना है, बच्च और एक चीज दसा, एक चीज है ना, साइकलोजीकली बहुत इफेक्ट कर दिया ने, जिस ने साइकलोजी पढ़ लिया है, उसनों दे बच्च पूरोई डैप्ट वेच नोलेच होईगी, ये अद्दान दे शब्दा तो बहुत ज़्यादा प्रहिस करना होँदा, मैं टाइ कि ये बी ते सी है, ए ते सी है, ए ते डी है, या सी ते के है, के डी ओप्षन सब तो बेस्ट है, जिसनों तुसी है तो सिलेक्ट कर सकते हो, आंसर इस B and C, ए दो है उज़े विटामिन होंदे ने, जो पानी वेच कुलाने चीर होंदे है, बाकि चार विटामिन, चरभी दिख लें दियो जदो टैफ्ट विच कर दियो, नेक्स है, स्वामीनातन समयती या पूरव स्कूल बाल कमेटी दा, विकास कदों होया सिगा, गाइस ए उज़े कुश्चन दा, आंसर येस और नो वल की गाल नंदी है, अगर पत है ता सही है, अदरवाइस प्रॉडम है, उ पेदिक दी बिमारी देली लगदा है, आई जड़ा ने कॉश्चन से टाइम कंजियूम नहीं करना, डाइरेक्ट आंसर कदों आनगे, जदो डैफ्ट विच टॉपिक पड़ लिया, अग्या जी, जमात दे वाता वरणों पर वावशाली बनाऊं देली, जरूरी है, दा एस of an effective classroom environment is, की हो सकता है इस देली, पहला है उन्हें पैड़ा गोजी बेस कोशन आगया, जड़ा देखो जदना सी पिछे ले देखे सी, वक वक अधिया अपक सहाइक समगरी, और वेराइटी ओफ टीचिंग एड्स, बहुत सारे टीचिंग एड्स ता यूज कार रहे हो, तु आइवली स्टूडेंट टीचर इंट्रेक्शन है, या फिर तुसी देख सकते हो, बिलकुल शान्ती है, यह सकत अनुशासन है, गाइस इस देली दो ओप्शन सही है जी, ठीक है, एक ता तुसी वक वक अधिया आपक समगरी यूज कार रहे हो, काफी वधिया ओप्शन है, दूसरी चीज, बच्चे आते हैं आपका देविच, उत्शाप पूरण प्रस्पर परबाव, ठीक है, ता एवी चीज तुसी इस देली देख सकते हो, उन एनना दोना नो ही मैं सही करांगा, गाइस इस देली हो चुकी है, दो ओप्शन राइट, ठीक है, दोनी ओप्शन सह करें प्रेंट्स इंडिया, पर्स्ट जी असी उननニों मुश्प सिख्या पॉवाइड कर रहे हैं, इंडिया मुश्प सिख्या परोइड कर रहे हैं, ये लाज्म पिख्या, या फिर फ्री अन परेंटने mars दद्य कोई भी नहीं कोई नहीं है, आज दिख topics? nachulate पहला तक दास जो समा है वह एलिमेंटरी सिख्या तक देली ज्यादा सेमित सिगा क्योंकि देरे आसी छे तो चोदा साल तक देली फ्री एंड लाजमी सिख्या बट नियुए एजुकेशन पॉलिसी ने था उन्हों तेन तो अठारा साल देली गलबात कर दिती है हलांकि डिसे पर करिया देक रूप है सिख्याद एक रूप है जिसनों अनुकरन करना भी कह देनिया कि उसनल सिखना हो जानदा है fixing या knit करना मानसिक उलजना विच मानसिक confusion दे विच या फिर none of these guys अगर तुसी इससी नूँ देख देओ प्रोपरेशी दे लिए समझते हो तो इस दे लिए सब तो best option जो होएगी ओ है नकल करना, जदो तुसी नकल कर देओ imitation कर देओ, अनुकरन कर देओ तो उन्चे ना सिखना होंदा है, हलाँ कि बच्चा starting तो ऐसे टांगनाल सिखता है उन्चे कर रहा है उन्हादी नकल कर दा है अन्द फिर उन्चे कोल हो उन्चे कोल नदी नहीं है नकल करना है कि रिसोर्स एँ है उन्चे कोल देख सकते हो next question रंबिक रस्मी सिख्यादा की नुकसान है which of the following is the harm of early formal education की तनाते चिंता दे लचनादा प्रगट होना है symptoms of stress and anxiety है या फिर उदेश नो सफलता पूर्वक प्रापत करने बेश समस्या है difficulty in achieving the objective successfully या फिर सिखन दी रूची विच कमी आउना है decreased interest in learning या फिर all of the above केड़ी option तुसी सही ठहरा सकते हो guys सबतो best option है जिस ते ना थोनों अगे move करना है वो number D है ठीक है? S option नों तुसी देखोगे A ही option है सबतो best option दे तोर्टे thirdly अरंबिक जो सिख्या है न अगर तुसी दे रहे हो अरंबिक तोर्टे रस्मी सिख्या दे दिन दियो बहुत rules and regulations ये coding हर एक चीज़ formal है जी आतो उनो rules and regulations अपनानिया पहनिया तो problem है सारी आ जानिया ना तो बच्चे दे इंटरस्ट बनेगा बच्चा तना आते stress विच रहेगा तो चिंता विच रहेगा दुविदा विच फसे रहेगा और उदेशनों सफलता पुर्वक प्रापत करन विच उसनों समस्या आएगी इट मिंस कि सारी आई ओप्शन्स सही ने ता स्टार्टिंग तो फॉर्मल नहीं वे नी पविखत अकादमिक सफलता ते समाचिक विकास ते ली शुरुवात्ती सिख्या विच किस ती शमूलियत लाजमी है whose participation in early education is essential for our child's future academic success and social development उन अगर असी यह देख दिया है शुरुवात्ती सिख्या दिगा लू रही है कि शुरुवात्ती सिख्या विच पेरेंट्स होनेगे समुदाई है, community है, सरकार है या teacher है देखो शुरुवात्ती सिख्या विच कदे बाकी लोग नहीं होंदे, कार्दे होंदे नहीं अर्रंबिक सिख्या विच सबतो पहला importance होना दिया है पहली सिख्या करतों, पहली गयर रस्मी सिख्या करतों तो उस बेश से तुसी देख सकते हो, एक काफी important चीज है और इस तिना थड़ा है काफी सारा important point clear हो गया गाइस, वीडियो वदिया लगे हो है ता शेर ता जुरूर तब सुरू करनी ही करनी है अपनी टेट बज़र एप्लिकेशन दे एंटिटी दे पेड़ कोर्स इसता चाली रही है जिस्ते विच थोड़ा साथ नमबर दा पेड़ कोर्स है एक complete अपनी टेट बज़र दे अप्लिकेशन दे अविलेबल हो चुके ने जो भी थोड़े वीच विच्छुक है उड़नों जॉइन कर सकता है और अपनी प्रेपरेशन स्टार्ट कर सकता है बाकी गाइस आगर तुसी हले तक साड़ा टेट बज़र दा टेलीग्रम चैनल व्टसीब्रम जॉइन ने केता है तो झो भी ज़रूर तो करो अपना नाम लिखो अपने पेपर दा नाम लिखो अपने शेहर दा नाम लिखो पेपरेश हो सके फरी वटसक नुब से आड करेए और सारी अपडेट सो नो रें गया और नंगया जो थवाड़े खीकल दे झाल झाल